हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं राजा भया के नई पार्टी बनाने के एलान से बीजेपी में हरकम मच गया है सुत्रों की माने तो बीजेपी राजा भया को मनाने और अपने पाले में करने की भरपूर कोशिश कर रही है बता दे कि बीजेपी पहले से ही सपा बसपा गडबंधन से परेशान दिख रही थी तो वहीं राजा भया के पार्टी के एलान ने BJP का सरदर्थ बढ़ा दिया है BJP को अच्छे से पता है कि बिना UP जीते दिल्ली फता नहीं हो सकती है ऐसे में पहले से ही विभिन मुद्दों पर जैसे SCST, पेट्रोल डीजल, महंगाई और बेरुजगारी पर बैक फूट पर चल रही BJP UP में अब चारों तरफ से घिरी नजर आ रही है और इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान BJP को राजा भया पहुचा सकते है क्योंकि SCST Act को लेकर सवन समाज में काफी गुसा है और समाज का एक बड़ा हिसा मोधी के खिलाफ वोटिंग के मोड में दिख रहा है ऐसे में राजा भया की पार्टी के एलान से सवनों का जुकाओ राजा भया की पार्टी के तरफ हो सकता है क्योंकि राजा भया ने SCST Act पर मोधी और योगी के खिलाफ खुल कर विरोध किया था और समण समाज के साथ खड़े दिखे थे ऐसे में BJP के लिए मुश्किलों के द्वार खुल गये हैं एक तरफ सपा बसपा के गडबंधन की खाई है तो दूसरी तरफ राजा की पार्टी का कुवा है राजा की पार्टी के एलान से पहले BJP ने सपा बसपा गडबंधन से नेपटने के लिए सिवपाल को अखिलेज के सामने उतार दिया था और सिवपाल ने अपनी पार्टी बना कर गडबंधन के माथे पर बल ला दिया था लेकिन राजा भया की पार्टी के एलान ने लोकसभा का मुकाबला फिर से बराबरी पर लाख़डा किया है समर्णों को अपना ओर्ट बैंक समझने वाली बिजेपी को राजा के इस मास्टर स्ट्रोक से बड़ा जटका लगा है यही नहीं राजा को पार्टी के नाम पर समर्णों का खुब समर्थन भी आसिल हो रहा है जिसको देख बिजेपी में हड़कम बचा हुआ है और बिजेपी अब अपनी रणनीतियों पर पुना विचार करने में जुट गई है राजनीती के सतरंज पर राजा के इस चाल से विरोधियों को चेकमेट मिल गया है अब देखना दिल्चस्पोगा कि राजा की रणनीति का विरोधि क्या तोड निकालते हैं ब्यूरो रिपोर्ट नियू जाई इंडिया